बिसमिल आईर हमारे रहीम आज हमने नेक्स टॉपिक स्टार्ट करना है डिस्क्रीट टाइम फॉर स्टार्ड डिफरेंस एक्विशन एक एक्विशन जो है उसमें अगर डिफरेंस दिये हो टाइम के रिस्पेक्ट से एक साल, दूसरा साल, तीसरा साल इस तरह या एक पहला मन्त, दूसरा मन्त, तीसरा मन्त तो उसको हम डिफरेंस एक्विशन केंगे डिस्क्रीट टाइम का मतलब है कि वेरिबल जो है उसमें हम इंटीजर वैलिज लेंगे टाइम वेरिबल है उसकी हम इंटीजर वैलिज लेंगे तो इसमें first order difference equation जो है with constant coefficient and constant term जो है उसके अंतर first difference involved होता है उसको भी इस तरह से लिख सकते है yt plus 1 plus a yt is equal to c मतलब ये time period t plus 1 है और ये उससे पिछला time period है a यहाँ पे constant coefficient है और c constant term है first difference जो है उसको इस तरह दिखा जा सकता है अगर इस तरह लिखा हो इसी variable के साथ delta yt उसका मतलब है yt plus 1 time period t plus 1 में y की value minus time period t में y की value first order difference equation जो है इसको solve करने के लिए हम दो method यूज़ करते हैं एक iterative method है और एक general method है first of all iterative method हम देख रहे हैं कि किस तरह से हिस्त में इससे जो है ना हम इसको handle करते है yt plus 1 plus a yt is equal to c ये general form में first order difference equation है इसमें ये वली term इस side पर आजेगी तो minus a yt होजेगी अब हम iterations करेंगे iterative का मतलब है हम iterations करेंगे time के respect से अगर yt plus 1 की जगा पर 1 हो तो इदर जो है वो 0 आजेगा ये time period 1 है तो ये 0 होगा तो y1 is equal to a y0 plus c है इसको अगर हम y2 के लिए equation को लिखना चाहें तो y2 is equal to minus a y1 होजेगा यहां पर plus c अब y1 जो है उसकी ये value है तो इसको अगर हम यहां पर put करते हैं तो y2 is equal to minus a into minus a y0 plus c और plus c ये वला इस तरह से ये जो है इसके साथ multiply होगा तो a square y0 होजेगा minus a c और plus c ये वला y2 is equal to a square y0 plus इसमें c को अगर पहले लिखने इसको बाद में लिखने तो c common आजेगा अंदर आजेगा 1 minus a तो इसके बद y3 के लिए अगर इस तरह से हम equation लिखना चाहें जैसे ये value equation हमने लिखने हुई है तो y3 is equal to minus a y2 plus c होगा तो y2 जो है इसके लिए ये value equation हमने find लिए थी जो इसको हम यहाँ पे put कर देंगे तो y3 is equal to minus a a square y0 minus a c plus c और plus c ये वला c तो इस तरह से y3 जो है इसके equation find करने के लिए इसके साथ multiply होगा तो a cube होगा minus का y0 plus a square c minus a c plus c देखें अगर तो y1 की equation जो है इसमें इसके coefficient minus में है y2 की equation में यही coefficient positive हो जाता है y3 की equation में यही coefficient negative हो जाता है general form में इसको अगर हम लिखना हो तो यह y3 बढ़ता-बढ़ता yk के approach कर जाता है इसके इसके coefficient minus 1 है और a की power में भी k into y0 और plus c into 1 minus a plus a square एक दफा minus का sign है एक दफा positive sign है फिर minus sign है अगनी term फिर positive होगी फिर इस तरह यह चलता जाएगा और इस तरह minus 1 की power k minus 1 a की power k minus 1 इसको general form में इस तरह लिखे जाएगा तो यह iterative method है इस method से हम iterations करते हैं और solution find करते हैं जैसे यह example है delta yt is equal to 2 है तो y की initial value है यह given है yt plus 1 minus yt इसको लिखे जा सकता है is equal to 2 yt plus 1 यह side पर चला जाएगा तो यह yt के ब्रावर होजएगा plus 2 y1 अगर put किया जाएगा तो यह y not होजएगा plus 2 अगर y2 इस तरह इतर आजएगा तो यह y1 होजएगा plus 2 y1 की value यह वह लिखे जिवन है y2 की value यह भी हमने find उपर की है इसको इधर put कर देंगे y not plus 4 plus 2 यह y not plus 6 होजएगा तो इस तरह इसको 3 into 2 लिखा जा सकता है इस तरह इसको generalize करें जब हम तो y1, y2, y3, बढ़ता बढ़ता yt होजएगा is equal to y not plus 2t तो yt is equal to y not की value 15 initial condition due है plus 2t होजएगा इसी तरह से delta yt is equal to minus 0.1 yt है तो yt plus 1 minus yt यह difference होगया minus 0.1 yt यह इस side पे अगर हम ले हैं इसको इस side पे ले हैं तो यह positive होजएगा yt plus 1 is equal to इसमें से minus करने तो यह 0.9 yt होजएगा y1 is equal to 0.9 y not y अगर y1 की जगा पर y2 हो तो इधर फिर 1 आजएगा तो इस तरह से y1 की value यह वली अगर हम इधर put करते हैं तो 0.9 y not आजएगा इस तरह 0.9 into 0.9 0.9 का square होजएगा into y not और इस तरह से y3 जो है इसी यह equation 0.9 into y2 होगी और इस तरह से y2 की value अगर हम इधर put करते हैं तो यह आजएगा y3 is equal to 0.9 की power cube power 3 into y not तो इस तरह देखें अगर तो y1 के लिए इधर 0.9 की power 1 है y2 के लिए 0.9 की power 2 है y3 के लिए 0.9 की power 3 है तो yt के लिए 0.9 की power t होजएगी into y not इस तरह से एक्जेंपल दिए होई है yt plus 1 minus n yt is equal to 0 तो n yt इस साइड पर आजएगा तो m के साथ हम अगर दोनों साइड पर divide करें तो yt plus 1 is equal to n over m yt होजएगा y1 is equal to n over m into y not अगर इधर 1 हो तो इधर 0 आजएगा y2 के लिए इधर 1 आजएगा y1 की यह वली equation जो है इधर put की जाएगर तो n over m y not आजएगा इसको multiply करें तो इसका square होजएगा into y not y3 is equal to यह equation जो है n over m y2 दिखा जाएगा इधर तो इस साथ से y3 is equal to n over m into n over m whole square into y not यह n over m की power 3 होजएगी into y not yt इसको generalize कर दें तो y1, y2, y3, yt होजएगा power 1, 2, 3 इसरा करते जाएगे तो yt होजएगी into power t होजएगी into y not यह इसका iterative method से solution हमने find किया next जो है इसी जो है first order difference equation का solution हम general method के साथ पढ़ेंगे उस वकर तक के लिए लाँ आफिस